Easter ईसाई धर्म के महत्वपूर्ण पर्वों में से एक है। ईसा मसीह के पुनर्जीवित होने की खुशी में Easter पर्व मनाया जाता है। ईसाई धर्म की मान्यताओं के अनुसार गुड फ्राइडे के तीसरे दिन ईसा मसीह दोबारा जीवित हो गए थे, जिसे ईसाई धर्म के लोग Easter संडे के नाम से मनाते हैं। क्रिसमस के अलावा Easter ईसाई धर्म का सबसे बड़ा पर्व है। दोनों ही पर्व ईसा मसीह के जन्मदिन के रूप में मनाए जाते हैं। इस बार Easter 4 April के दिन मनाया जा रहा है। ईसाई धर्म की मान्यताओं के अनुसार हजारों साल पहले गुड फ्राइडे के दिन ईसा मसीह को यरूशलेम की पहाड़ियों पर सूली पर चढ़ाया गया था। इसके बाद गुड फ्राइडे के तीसरे दिन यानी पहले संडे को ईसा मसीह दोबारा जीवित हो गए थे। माना जाता है कि पूर्ण जन्म के बाद ईसा मसीह करीब 40 दिन तक अपने शिष्यों के साथ रहे थे। इसके बाद वो हमेशा के लिए स्वर्ग चले गए थे। इसीलिए Easter पर्व का जश्न पूरे 40 दिन तक मनाया जाता है, लेकिन आधिकारिक तौर पर Easter पर्व 50 दिनों तक चलता है। इस पर्व को ईसाई धर्म के लोग बड़ी धूमधाम और उत्साह से मनाते हैं। Easter पर्व के पहले सप्ताह को Easter सप्ताह कहा जाता है। इस दौरान ईसाई धर्म के लोग प्रार्थना करते हैं, साथ ही व्रत रखते हैं। Easter पर्व पर सभी चर्चों को खास तौर पर सजाया जाता है। इस दिन चर्च में मोमबत्तियां जलाई जाती हैं। ईसाई धर्म के कई लोग इस दिन अपने घरों को भी मोमबत्तियों से रोशन करते हैं। Easter Day के दिन विशेष तौर पर बाइबल का पाठ किया जाता है। Easter पर्व पर अंडे का खास महत्व है। ईसाई धर्म के लोग Easter पर्व पर अंडे सजाकर एक दूसरे को गिफ्ट करते हैं। उनकी मान्यता है कि अंडे अच्छे दिनों की शुरुआत है और नए जीवन का संदेश देते हैं। दरअसल ईसाई धर्म के लोगों का मानना है कि अंडे में से जिस तरह एक नया जीवन उत्पन्न होता है, वो लोगों को नई शुरुआत का संदेश देता है। ये खबर आप देख रहे थे Samacharnagari dot in पर।